अच्छा बाबू आपके पेट में क्या है?
दो गो सांप है।
और पेट में क्या क्या होता है ये बताइए।
चलता है दर्द करता है सुर सुर करता है।
पाँच दस रुपया जरूर डोनेट करें ताकि इस बच्ची की जान बच जाए।
पेट दर्द करता है बैठल नहीं जाता।
हम लोग हैं आपके साथ, जनता आपके साथ है। क्यों रो रही हैं करीना? करीना हम लोग हैं ना साथ? काका
बहुत मजबूर हूँ मैं सर क्या करूँ? मैं, मेरे पास पैसा होता तो मैं इलाज कराता।
चिराग पासवान आइए मुझे इलाज कर ले चलिए कराने के लिए।
अभी हम हाजीपुर में हैं और यहाँ पर एक बच्ची लेटी हुई है, दिखाइए। इसका नाम करीना कुमारी है। सोशल मीडिया पे वायरल हो रहा है कि इस बच्ची के पेट में दो सांप है। लगातार मीडिया वाले आ रहे हैं लेकिन कोई नेता मंत्री देखने के लिए नहीं आ रहे हैं। जात के ये लोग पासवान हैं, हालांकि मैं जात पात नहीं मानती हूँ। करीना के पिताजी हैं, करीना की माताजी हैं। कल ये लोग अस्पताल भी गई थी, हाजीपुर सदर अस्पताल। सदर अस्पताल गए थे काका।
सर सरदल अस्पताल के लिए सारा काम प्राइवेट हुआ सर। हाँ अपना जेब से पैसा लगा।
कितना कल खर्च हुआ?
क- कल सब टोटल लगा तीन हजार रुपये।
तीन हजार।
हम्म।
अल्ट्रासाउंड करवाए थे ना कल?
एंट्रासन कराए खून जांच कराए पेशाब भी जांच हुआ है अब कल रिपोर्ट मिल जाएगा वो।
अभी रिपोर्ट नहीं मिला है।
हाँ, जो रिपोर्ट मिली है मेरे पास है। ये पहलुक का है ये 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 रिपोर्ट है। और एंट्रासन कहाँ रख ये एंट्रासन है सर।
ये पहले वाला रिपोर्ट है।
नहीं नहीं ये कल वाला रिपोर्ट है।
तो कल वाला रिपोर्ट है तो कल क्या बोला गया? डॉक्टर अभी नहीं देखे हैं इसको?
नहीं डॉक्टर बोले थे इसको भर्ती कर दो बच्चा बच्चा बेड में भर्ती कर दो बचेगा या नहीं बचेगा मेरा कोई गारंटी नहीं है सर। यही बात बोला है डॉक्टर।
क्या बोला है? बच्चा बचेगा या नहीं बचेगा मेरा गारंटी नहीं है, भर्ती कर दो।
हाँ भर्ती कर दो बचेगा या नहीं बचेगा मेरा कोई गारंटी नहीं है। ये मेरा बाइक है परिवार है ये भी बोला कि जब गारंटी नहीं लेता है तो इसको ले चलो तो फिर ले आए।
देखिए बच्चे की हालत बहुत अभी क्रिटिकल है, बहुत ज्यादा। ये कल का अल्ट्रासाउंड है और यहाँ इसमें तो नहीं बताया गया कि आपके बच्चे के पेट में सांप है।
नहीं क- कल वाला में नहीं बताया है।
इसमें नहीं बताया कल वाले में कि बच्ची के पेट में सांप है।
नहीं कल वाला में नहीं।
और पहले एक फर्जी डॉक्टर का रिपोर्ट दिखाइए। ये फर्जी डॉक्टर झोला छाप डॉक्टर का रिपोर्ट है जिसमें बताया गया है कि ये बच्ची जिसका नाम करीना है इसके पेट में दो सांप है। देखिए कैसे बता रहा था दो सांप है।
देखो ये दोनों हैं ये छोटा बड़ा दोनों हैं लीवर के पास में।
हाँ सांप है। देखिए सोचने वाली बात है कि बच्ची के पेट में सांप कैसे चला जाएगा। जोंक तो हम बहुत सुने हैं लेकिन सांप कैसे चला जाएगा, ये डॉक्टर कहाँ के हैं ये बताइए।
झोला छाप डॉ
कहाँ के डॉक्टर हैं, कितने दूर हैं यहाँ से?
इनने इनने पटोरी दिखा लिए मनारू दिखा लिए और पटना भी ले गई।
नहीं नहीं डॉक्टर ये जो आपको बताएं कि पेट के पेट में बच्ची के सांप है वो कहाँ पे है, कितना दूर है यहाँ से?
वो घूमने वाले थे।
बताइए, गांव में घूम घूम कर गांव के लोगों को बेवकूफ बनाते हैं और ऐसे झोला छाप डॉक्टर कितने मासूमों की जान भी ले लेते हैं, किसी को कुछ नहीं पता चलता। सदर अस्पताल में गए तो कल अल्ट्रासाउंड हुआ और बताया गया कि नहीं, बच्ची के पेट में सांप नहीं है। बच्ची की हालत दिखाते हैं, बच्ची की हालत कैसी है। दोस्तों यहाँ पे लगातार मीडिया कर्मी आ रहे, कवरेज कर।
इसमें खून नहीं है सर, चार महीना से अन्न पानी नहीं खाती है, चार महीना से खाली तनी मनी दूध पीता है, ज़्यादा दूध पी लेता है तो पेट नोचने लगता है। क्या करूं मैं सर, मैं बहुत मजबूर हूं मैं सर, क्या करूं, मेरे पास पैसा नहीं है, मैं कहाँ ले जाऊं, क्या करूं सर। और आखिरी इलेक्शन का टाइम होता, नेता मुखिया सब सुनते, आज इलेक्शन खत्म हो गया तो मेरी कोई नहीं सुन रहा है। आठ दस दिन से मैं यहाँ हूँ।
काका रोइए मत, बिल्कुल सुनेंगे लोग, बिल्कुल सुनेंगे। हम लोग आए हैं ना, बिल्कुल सुनेंगे। आपकी आवाज ऊपर तक जाएगी, आपकी आवाज नेता मंत्री तक जाएगी, बड़े-बड़े अधिकारी तक जाएगी, बड़े-बड़े लोगों तक जाएगी, एनजीओ तक जाएगी और लोग आपकी मदद जरूर करेंगे। आप क्यों परेशान होते हैं? देखिए बच्ची का जो उम्र है आठ साल है, लेकिन कहीं से लग नहीं रहा कि बच्ची का उम्र आठ साल है। थोड़ा सा बच्ची को उठाइए ना, हल्का सा, हल्का सा आप सहारा दे करके बच्ची को उठाइए, क्योंकि बच्ची की हालत बहुत खराब है। हम थोड़ा सा बात करने की कोशिश करेंगे। देखिए बाल बच्ची का क्या झड़ा है पूरा चार महीने में
ये ये सब सर दवाई से झड़ गया है,
दवाई से, वो झोला छाप डॉक्टर की दवाई से।
झोला छाप डॉक्टर की दवाई से सारा बाल जल गया।
देखिए बच्ची का पेट भी फूला हुआ है। अच्छा बाबू, आपके पेट में क्या है?
दो गो सांप है।
कौन बोला आपको दो गो सांप है?
झोला छाप डॉक्टर बोला है।
झोला छाप डॉक्टर बोला कि आपके पेट में सांप है।
हाँ।
और पेट में क्या क्या होता है ये बताइए।
चलता है, दर्द करता है, सुर सुर करता है।
आपका नाम क्या है?
करीना कुमारी।
कितना उम्र है आपका?
आठ साल।
स्कूल जाती थी पढ़ने पहले?
हाँ।
अच्छा, सुन रहे हैं कि आप शिव जी का बहुत पूजा करती थी।
हाँ करते हैं।
हाँ, डेली हनाती है।
पूजा करने के लिए रोती हैं। ये बच्ची शिव जी की बहुत बड़ी भक्त है और पूजा करने के लिए रोती है।
हम्म।
क्या कहेंगी, किस तरह से लोगों की मदद चाहिए, क्या करते हैं आपके पिताजी?
मुझे पप्पा रिक्शा चला के तो पूर्ति करता है।
और इलाज करवाना है सही से
हाँ करवाना है मुझे, ले चलिए अभी डॉक्टर को मुझे।
डॉक्टर के पास। अभी मन कैसा लग रहा है, तबीयत कैसी है आपकी?
हाँ। पेट दर्द करता है, बैठल नहीं जाता।
देखिए बच्ची का पूरा आंख सूझा हुआ है, देखिए बहुत बुरा लग रहा है इससे हम बात कर रहे हैं। बस मैं यही कहूंगी, रोइए मत करीना, रोइए मत, हम लोग सब आपके साथ हैं। करीना बिल्कुल नहीं रोना है, बिल्कुल आप लोग को नहीं रोना है, हम लोग बिल्कुल आपके साथ हैं। आपका इलाज होगा, सही होइएगा। जनता देख रही है, हम लोग हैं आपके साथ, जनता आपके साथ है। क्यों रो रही है करीना? करीना हम लोग हैं ना साथ। काका आप फिर रो रहे हैं, आप भी रो रहे हैं, आप रोइएगा तो कैसे अपनी बच्ची का इलाज करवाइएगा?
मैं सर बहुत मजबूर हूँ, मैं सर क्या करूँ, मैं, मेरे पास पैसा होता तो मैं इलाज कराता। आज को, आज कोई मेरी बेटी
गरीब हम लोग हैं ना, गरीब आदमी का इलाज होगा, हम लोग हैं ना। हालांकि हमारी सरकार सुन नहीं रही, समझ नहीं रही कि हमारी गरीब जो जनता है वो कितनी परेशान है।
आज, आज मेरी बेटी ठीक हो जाएगी, एक करोड़ का वोट बनेगा तो कल मेरे पैर धरने आएंगे, नौरे करने आएंगे। और अग्नि इलेक्शन का टाइम नहीं है तो कोई मेरी सुनवाई नहीं।
वो सब बात ही नहीं करना, हाथ जोड़ करके चिराग पासवान को बुलाइए। करीना, चिराग पासवान आपके पास जरूर आएंगे, आपकी मदद जरूर करेंगे। बोलिए चिराग पासवान आइए, मेरा इलाज करवाइए,
चिराग पासवान आइए, मुझे इलाज कर ले चलिए कराने के लिए।
मेरी तबीयत बहुत खराब है।
मुझे तबीयत बहुत खराब है।
और किसी से उम्मीद है?
हाँ, सब आदमी से।
किससे? जितनी जनता है सबसे बोलिए कि मेरी मदद कीजिए।
मुझे मदद कीजिए, मुझे इलाज के लिए मुझे पैसा चाहिए।
देखिए ये बिहार की बेटी है और वैशाली ज़िले की बेटी है और हम इसलिए आए हैं क्योंकि इसकी हालत काफ़ी नाजुक है। बहुत दिन से सोशल मीडिया पे ये बच्ची करीना छाई हुई है, इसको लेटा दीजिए, इसको लेटा दीजिए। करीना छाई हुई है इसलिए क्योंकि इसके पेट में सांप है। इस बात से लोग भ्रमित है। क्या बोला है फर्जी डॉक्टर?
सांप है।
देखिए यहाँ पर सब लोगों को लग रहा था कि सांप है। हम तीन दिन बाद आए हैं यहाँ पे और तीन दिन बाद रिपोर्ट जब कल सदर अस्पताल का आया तो पता चला कि बच्ची के पेट में सांप नहीं है। अच्छा काका, ये क्लियर हुआ है कि बच्ची को क्या बीमारी है फिलहाल?
ये डॉक्टर बताए थे मुझे कि पेट में पानी है, लीवर में पानी है, शरीर में खून नहीं है और यही सारा कुछ होगा।
चलिए देखिए लीवर में पानी है, पेट में पानी है और रिपोर्ट ये है, जरा दिखाइए दर्शकों को, ये ओम अल्ट्रासाउंड सेंटर इसका रिपोर्ट है और ये अल्ट्रा, अल्ट्रासाउंड का रिपोर्ट है। और देखिए इतना सारा जो कागज है, कोई भी जिसको डाउट हो रहा है वो आ करके वैशाली जिले में बच्ची से ज़रूर मिले। अगर आप इस जिले के हैं तो आप ज़रूर इस बच्ची की मदद करें। और इस गांव के जितने लोग हैं, जितने लोग इस गांव के हैं, सब लोग थोड़ा-थोड़ा मदद कीजिए। हालांकि मैं जानती हूँ कि आप लोग भी गरीब हैं, आप लोग के पास भी पैसे नहीं हैं, लेकिन पाँच और दस रुपये अगर आप मदद करोगे तो वो सौ हजार और लाख रुपए बन सकते हैं। मेरे तरफ से भी कुछ मैं मदद करना चाहूंगी बच्ची का। आ, काका ये लो बाबू, देखिए काका थोड़ा थोड़ा करके हम लोग जरूर मदद करेंगे और जितना हमसे बनेगा हम करेंगे।
कैसे करके मेरी बच्ची को बचा लो, मैं आपके हाथ जोड़ता हूँ।
नहीं, हाथ मत जोड़, नहीं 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 काका, देखिए ये सब बिल्कुल नहीं करना है, ये सब बिल्कुल नहीं करना है।
करता हूँ, पैर भी पड़ता हूँ। करके बचा लीजिए, मैं क्या करूँ, मैं बहुत मजबूर हूँ, पैसा कौड़ी।
आपकी बच्ची को, आपकी बच्ची को जब से हम सोशल मीडिया पे देखे हैं ना, मैं खुद परेशान हूँ कि ऐसा देखिए इस तरह की कितनी बच्ची बिहार में होगी जिसका इलाज नहीं हो पा रहा होगा, जिसको ट्रीटमेंट नहीं मिल रहा होगा, जिसको झोला छाप डॉक्टर मार देते होंगे। जरूर पाँच, दस, पंद्रह, बीस, पचास जो भी आपको इच्छा है आप जरूर इनको दें, क्योंकि हमारे बिहार की बच्ची है और इस तरह की लगातार कितनी बच्ची होगी। मतलब बड़ी बात यह है कि ये सच में गरीब की बच्ची है और गरीब का कोई नहीं है, गरीब के हम हैं, आप हैं। नेता मंत्री अगर चाहे तो मदद करें, क्योंकि उनसे मुझे तो कोई उम्मीद नहीं होता है। उम्मीद मुझे आप लोगों से है, जनता से है जो मेरा वीडियो देख रहे हैं। पाँच दस रुपया ज़रूर डोनेट करें ताकि इस बच्ची की जान बच जाए। और बाकी मैं भगवान का क्या देना है, भगवान का क्या आगे है मैं नहीं बता सकती, लेकिन हम कोशिश ज़रूर करेंगे करीना कुमारी को बचाने का, करीना कुमारी का इलाज करवाने का, क्योंकि सरकारी अस्पताल वाला भी बोल दिया कि अब होगा कहाँ, प्राइवेट हॉस्पिटल में इलाज।
हाँ।
सरकारी अस्पताल वाला क्या बोला भैया?
कि प्राइवेट हॉस्पिटल करवाइए इलाज यहाँ हम रिस्क नहीं ले सकते हैं।
रिस्क नहीं ले सकते।
जी बिल्कुल बिल्कुल।
तो प्राइवेट हॉस्पिटल में जब जाएंगे तो कितना उसमें खर्चा लगेगा, कितना पैसा लगेगा, ये गरीब आदमी अफोर्ड नहीं कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, हम जब भी आते हैं ऐसी सिचुएशन को देखते हैं तो हम सोचते हैं कि नहीं थोड़ा सा इनकी मदद हमारे ज़रिए हो जाए, जितना हमसे बनता है हम कर देते हैं, जितना आपसे बनेगा एक रुपया, पाँच रुपया, दो रुपया, हम उससे ज़्यादा आपको बोलेंगे भी नहीं, क्योंकि जितने दर्शक हैं वो ज़्यादातर स्टूडेंट है। बाकी मैं आपको जितना बनता है आप कीजिए। ये अकाउंट नंबर है भैया, देखिए।
ये अकाउंट नंबर ये इनका अकाउंट नंबर है। जितना से जितना जिनको सहयोग करना है प्लीज़ इनके सहयोग करें। बहुत ही पुण्य का काम करेंगे आप लोग सहयोग करें। जो हो दस बीस सौ पचास जिनका जितना शक्ति है प्लीज़ इनकी मदद करें। हम यही बोलना चाहते हैं आप लोगों से रिक्वेस्ट है हाथ जोड़ कर विनती है। जी।